कि खुली किताब सा आसान हुम है साधगी पे है और विडोधाबा सलंकार रहेगा कि खुली किताब सा आसान हुम है ना समझ आने वाली जुबान हुम है खुली किताब सा आसान हुम है ना समझ आने वाली जुबान हुम है दिल से पढ़ना चाहोगे तो मैं तुम्हारा दिमाख लगाओगे तो आस्मान हूँ आज हाथ काप रहे हैं दो दो एकजाम हैं आज देख आया हूँ एक भाई आया है तो उनके सामने बोल रहा हूँ तो एकजाम ही है यह पढ़ता हूँ सुनिए का मेरी चाहतों में कोई रोश नहीं है तुचांद है ऐसी जिसमें कोई दोस नहीं है मैं नसे में नहीं पर मुझे होस नहीं है हाँ घर है मेरा नस्दीक मैं खाने के हाँ घर है मेरा नस्दीक मैं खाने के पर जानी हम मदोश नहीं है अगला पढ़ता हूँ सुनिएगा कि राधे स्याम बनना आसान नहीं है महबत में तो सुनिएगा कि मेरे दर्द को समझना आसान नहीं है मेरे दर्द को समझना आसान नहीं है, महबूग का हाथ दूसरे हाथ में देखना आसान नहीं है एक बार में जलना और मर जाना फिर भी आसान है, हर रोज तिल तिल चा जलना आसान नहीं है अब महबद करना तो आसान है, महबद करना तो आसान है पर राधे स्याम सा बनना आसान नहीं है तो बनारसी प्यार, जब बनारसी लड़का प्यार करता है तो उसकी क्या ख़ाई सोती उसको लिखता हूँ कि सुबहे बनारस सा साथ तेरा, बी अच्यू की हरियाली सा तेरा मन, असी सा सुकून तेरे संग, गंगा आरती सा मनमुखक सौंदर, और अदा तेरी जैसे नदियों में उठती लहर, दिल की इच्छा है अपार, कुछ हो जाए ऐसा चमतकार. कुछ हो जाए ऐसा चमतकार, तेरे संग जा सके बाबा दरबाड, तेरे संग जा सके भोले बाबा दरबाड, अगला पढ़ता हूँ, अकेले हूँ, तो उस पर लिखता हूँ कि, अकेले हूँ पर अकेला नहीं, उसकी याद साथ रहती है, अकेले हूँ, पर अकेला नहीं, उसकी याद साथ रहती है, मुलाकात होती है अक्सर पर मिलते नहीं, कुछ ऐसे हालात साथ रहते हैं, और जानना चाहते हो सके याद आने की नीद में रहूं, फिर भी उसके खयाल साथ रहते हैं, और थो थोड़ी दूर रहती है मुझसे, वो थोड़ी दूर रहती है मुझसे, पर उसके हमेशा साथ होने के हैसास साथ रहते हैं। कि एक बार चले जो गए तो फिर लोट कर आने का क्या फाइदा एक बार चले जो गए तो लोट कर आने का क्या फाइदा देखकर दरवाजा बंद जो कर लिया तो फिर खिड़की से जहाकने का क्या फाइदा सुख्या सुख्या